पत्याक्षी होंगे वहाँ पर वो अपनी सपोर्ट करेंगे मैं जनाब डाक्टर पियु साहब का बहुत शुक्रिया दा करता हूँ कि उन्होंने और उनकी पार्टी ने पैसला लिया है और इंशालला हम सब लोग मिलकर आगे इस जुनाव में मिलकर काम करेंगे ताकि उनकी पार्टी के पज्याक्षी और भागेदारी परिवर्तर मोचाइक एंडियर्ट्स को काम बेंगे सब्सक्राइए कि अब करता है कि अब पर इस प्रशी ने कि हम सभी ने कि आपस में श्रयोग करके एक मजबूत विकत्त देने की कोशिश की है और यह कुछ फैसला लिया है कि भागेदारी मोचा के यहां प्रत्यासी होंगे हमारे प्रत्यासी नहीं रहेंगे वहां पीस पार्टी उनका समर्थन करेंगी और जहां 20 पार्टे के परत्यासी होंगे वो भागिदारी मोर्चा उसमें सबसर करेंगे यह हम सबीने फैसला लिया है और मैं समझता हूँ कि आने वाले 2022 के चुनाओं में हम मजबूत रीटल की तरह से उभरेंगे जो भी अभी जो पचा हुआ है सिटे जहां चुना होना है और इसी फैसले के साथ में समझता हूँ कि हम लोग एक मजबूती के साथ चुनाओं गयाएंगे शहरा अभी टोटल उमिद्वार तभी होने हैं अभी फैसले नहीं एक सते और मुझे लगता है कि करीब पचास के आसपास पीस पाटी के उमिद्वार अभी है आध्याइक यहां प्रफ्दय के तोर पर आम यह शामील हूएं है जी पार्टी की तरफ से इधर हैं हम सबने ये बैठ के तैं किया है कि जहां भागेदारी परिवर्तर मोर्चा के प्रत्यासी नहीं होगे पीस पार्टी के प्रत्यासी नहीं होगे तब पीस पार्टी के होगे वहां हम भागेदारी परिवर्तर मोर्चा में जो समलित हमारे घटक दल हैं पीस पार्टी के कंडिडियोटों का समर्थन करेंगे और जहां पीस पार्टी के नहीं हैं, हमारे मौचे के हैं, वहां पीस पार्टी के साथ ही समलतन करेंगे आज की क्वेस का मक्षद यही है, बाकि फर्स फेस में, सेकर्ड फेस में आप साथ जो तर्ट्यासी थे अब आगे के जो फेस हैं, उस फेस में ऐसा हमारा चलेगा, यह हम लोगों ने बैटके तहीं किया है अदेज जी, दो जरा के मतलान हो चुके हैं, अब बचे वे जो है जरा है, उसके लिए उन्हें लेकि इसने देरी से नहीं हैं नहीं, डेरी से नहीं हैं, हम लोग बैटके मैंने आपको जैसे पहले बताया, आपकी रेक रेक में आपकी उपरस्तिती में, फर्स्ट और सेकेंड चर्ण के जो मत्दान हुए, हम लोगों ने ये तै कर लिया था, जबकि हम लोगों ने प्रचार भी गिया, एक दिन मैं तो हमारे मोचे की भी प्रत्यासी थे, निकें भी प्रत्यासी थे, सेकांड फेस वारे में, तो हम लोग पहले आपको, हम नहीं समय से सूचित कर पाए, लेकिन हम लोगों ने बैटके ये तै कर लिया था, और हम लोगों ने पचार पर सार्ण कर लिया, आगे के चरण में पाइधों को जानकारी हो जाए, सभी आम जंता को जानकारी हो जाए, इसलिए आगा आपको पर मोर सूचना देना अग्यासी थे, संभी पाइधार के आपको ने बैटके नहीं सम्चक्राइब हम लोगों ने लगभग अभी 310 के करीम है, तो कस्प जी 310 के करीम हमारे कंडि हमारे और साथी हैं कुछ जगों पर हमारे इंडर्पेंडेंट हैं जो अच्छे लग रहे हैं उनको हमेशा मत्यूं किया है और वाकि आप वैसे साथ जो को चानना चाहें तो मैं देता हूं उनको मैं कुछ ज़िए पर खुड़ी सिक आप पे चीम्शिया चल रही है कहां कहां मुबार्क पूर सीट पर आसंगर की नहीं मुबार्क पूर में कोई कंस्यूजन नहीं है एक ही कंडिडेंट रहेगा या जाप कर रहेगा जनदिकार पार्टी का या एई-एम-आई का रहेगा एक ही कंडिडेंट रहेगा या राजबर जी रहेंगे या गुर्टू जमाली यह आजीत हो जाएगा काल सुबह आपको जानकारी हो जाएगा कि गुंडू जमाली रहेंगे बाबो जी ने कहा अभी आपको के तो सो हो गया है ने तो सो गया है ना एक सो ने हमारे आज सती है और ने हम अजित गुम जाएगा कि अब बायद है है ऐसे में आपका बयाना आता है कि हिजाब वाली इन्शालला प्राइम निस्टर बनेगी आपको नहीं लगता है कि इस तास कमेंटी को मुट्धि कर रहा है इस तरीके की बयाना और प्राइम जाहिर रहे कि उत्रुद्ध पूर इंडिया में आपके बात सही है आप कि दोजार निस में हमी मुट्धि के 17 में हमी मुट्धि के 114 में हर जगा हमी मुट्धि दुस्रा कोई नहीं करता है कि ओएसी साब चरण जीद सिंग चन्दी से लिए आप प्रदेश के मुख्यमंत्री को दूसरे परदेश के लोगों के बारे में इतना डिरॉगेट्री तरीखे से बात करना बिल्कुल घलत है वो एक सम्विधानिक पोस्ट पर है उनको जेब नहीं देता और जिस ओधे पर है उसका एखबाल रखना चाहिए तो उन्होंने जिस तरह से ये बात कही है मैं उसको नहीं मानता मैं उसको कंडेम करता हूँ और बिल्कुल घलत कहा उन्होंने अज़र अज़र आज महबूबा मुफ्ती साइबावी बोली है हिजाब के मुद्धे पे उन्होंने कहा कि बीजेपी इस पर नहीं रुकेगी मुस्लिम्स के जितने सिंबल्स हैं उन पर एक के बाद एक अटक किया जाएगा मुद्दी से पूछिए मुझे से क्यों वूज़र रहा है मुझे पूछिए ना वो भीजेपी के साथ ही ती थी ओ वो वीजेपी को लेका आई कश्मीर में बीजेपी का अग्यां पर डिप्टी सियम था और बीजेपी उनके साथ ये कहा कि 370 को हम नहीं करेंगे तो सब साथ मिलके थे उर्टो वो खुद बताएंगी वो बहतर जानी थे हैं बीज़ेवी को मुझसे ज्यादा हाँ नहीं हमारे साथ हो अफसोस की बात है मगर ज़्यादा डीटेल हो ही आपको जब मिलेंगे बता पाएंगे इंशालों मुख्यमंत्री जी लगाता है एक शब्दता इस्तमाल कर रहे हैं गर्मी का कह रहा है जो मारा विपक्ष है ज्यादा अगर होगा तुम गर्मी निकाल देंगे जून में भी हम गर्मी निकाल देंगे हाँ वो मौसम वेग्यानिक एक्सपार्ट है तो मुझे यकीन है कि वो माने पुरी दुर्विश्ट में अगर क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो मैं तो अपील करूंगा कि आइंदा जब वर्ल्ड क्लाइमेट कानफरेंस होंगी तो मुख्यमंत्री को वहां पर बलाए जाए वो बताएंगे देश को पूरी दुनिया को ग्यान देंगे कि क्लाइमेट चेंज क्यों हो रहा है फॉसिल जूल से हो रहा है या जबान से हो रहा हो बता देंगे कि अब व्युक्ति ने बिया है कि इस वोट को अपने जन्ताओं को पूर्ट सोस्वाजिय करें कहिए बंगार और कश्मीर ना बन जा है अब यह अजीव जीव मुख्यमंत्री उसको अपने परदेश से महब्द नहीं है बंगाल कश्मीर की बात करते हैं तो उनको अपने परदेश से महब्द नहीं चाहिए ना उनको दिमाग में ये क्यूं आता है हमको नहीं बाता है सर उस्त्राखंट के वजीर आला ने ये बयान दिया था कि अगर हुकूमत रिपीट होती है तो कौमन स्वीर कोर्ट का निपास किया जाए अरे उनके उनके इलेक्शन मैनिफेस्टों को पढ़ा उसमें जिकर ही नहीं है और आखरी दिन उन्होंने बात कही है पिलकुल आख अगरे तो परसेंट तो ठीकी पड़ा है पहले पहले फेस्ट मुझे लगता है तिन चार परसेंट कम हुआ है और सिकन्द फेस्ट में भी कम हुआ है यह तो मैं मानूगा यह हम पॉल्टिकल पार्टियों के भी कुछ कमी है और जो एलेक्शन कमिशन है उसकी भी कमी है जो हमें 50% करना चाहिए है जो लोगों को हमें जायूब करना चाहिए वो हम नहीं कर सके और कुछ उदासिंता भी लोगों की हो सकती है पॉल्टिकल सिस्टम से क्योंकि जो गोर्मेंट थी खासकर कि जिस एरिया में चुना हो रहे थे किसानों का बड़े प्रेमाने पर विरोथ था वोगों के खिलाब थे लूगे लिघर हो सकता है।n गरूरी सु मादाधी पार्टि कोंपिड Pretback में चgame है मुस्तिंफ के जितना है बिद्ड मौण है रोग्षका त्व होगी है अचै दूसरे समाझ का ने कि दूसरे समाझ का ने गया ने ने तो ये ये ने क्या ये सा इकी समय दोट डालता है क्या अच्छे दूसरे का नहीं मिला उनको तो खाब शुक्ना चूर हो जाएंगे ओके सर बहुत वह शुक्रिया थाइंक्यों सर थेंक्यों झाले लिए घूदली है बिल्कुराए बाइस आजिए।